हलो दोस्तो आज इस वीडियो में कोई मोबाइल के डालर के hidden feature से related बात करने वाले हैं चलिए दोस्तो मोबाइल के डालर tone बाइडिफॉल्ट कुछ इस तरह होता है अगर आप इस डालर tone से बोर हुचुके होंगे तो चलिए दोस्तो इसे change कैसे करते हैं वो देखेंगे आप इसमें दुसरी प्यानो की डालर tone कैसे set करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ अपने मोबाइल के डालर की pad में जाके नीचे left corner में तीन लाइन दिये हैं उसे click करें फिर setting में click करें आपको कूछ ऐसा open होंगा उसमें advanced setting में click करें फिर नए page में first option dial pad touch tone में click करें फिर उसमें tone में click करें उसमें से second piano key में click करें आपकी डालर tone change हो चुकी है वापस डालर की pad में जाए और number प्रेस करें जिससे आपको अपनी डालर tone change मिलेंगी ऐसी बहुत सी information पाने के लिए हमारे channel को subscribe करें और bell icon जरूर प्रेस करें जिससे आपको हमारी new video की notification मिलती रहेंगे और वीडियो को like करें जैहिन दोस्तो ठैंक यू